Good morning students, class 10th के छात्रों का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज हम आपकी बुक First Flight से सेवेंथ चैप्टर की स्टडी कर रहे हैं, glimpses of India. Glimpses means झलकियाँ और इंडिया मीन्स आपको पता ही है हमारा देश। इसमें से हम पार्ट वन को कंप्लीट कर चुके हैं, A baker from Goa, ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। किसी ने अगर ये वीडियो नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाए और प्लेलिस्ट में जाकर इस वीडियो को देखे। आज हम सेकंड पार्ट की स्टडी करने वाले हैं, Coorg. बेकर फ्रॉम गोवा में गोवा राज्य के एक विलेज के बारे में हमने पढ़ा था और Coorg जो कि जगह है, it is a place and this place is in Karnataka. ये कर्नाटक राज्य में Coorg एक जगह है। इसकी क्या खासियत है, क्या अच्छी अच्छी जगह हैं वहाँ पे, इन सारी चीज़ों को हम जानेंगे। इसलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन दबाएं जिससे कि आपको नई वीडियोस का नोटिफिकेशन मिले। और सब्सक्राइब करने के बाद प्लेलिस्ट में जाएं। प्लेलिस्ट में आपको First Flight बुक के सारे चैप्टर्स मिलने वाले हैं और छः पोएम्स की वीडियो मैंने कंप्लीट कर दी हैं, तो ये सभी कुछ आपको प्लेलिस्ट में मिलेगा। स्टार्ट करेंगे हम आपके second chapter glimpses of India का Coorg, क्योंकि बेकर ऑफ फ्रॉम गोवा इसको मैं स्टडी कर चुका हूँ, ये आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। और Coorg से आज हम स्टडी करने वाले हैं सेकंड चैप्टर, केवल यही मिलेगा। और third part tea from Assam, उसको थर्ड में देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Coorg. जैसा कि मैंने आपको बताया, Coorg एक जगह का नाम है, it's a place. और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है स्टार्टिंग में, Coorg is a coffee country. Coorg एक कॉफी कंट्री है, चाय का प्रदेश है, चाय के बागान का प्रदेश है। Famous for its rain forest and spices, और ये प्रसिद्ध है ये जगह रेन फॉरेस्ट, बरसाती वनों के लिए, एंड स्पाइसेस और मसालों के लिए बहुत ही प्रसिद्ध है ये Coorg जगह। Midway between Mysore and the coastal town of Mangalore sits a piece of heaven that must have been drifted from the kingdom of God. Midway, बीच में, midway between Mysore and the coastal town of Mangalore, Mangalore और मैसूर के बीच में, और मैंगलोर के भी किसके, कोस्टल टाउन, एक कोस्टल मीन्स तटीय, जो समुद्र के तट पे हो, और टाउन मीन्स कस्बा, तो मंगलोर के तटीय कस्बे और मैसूर के बिल्कुल बीचों बीच सिट्स, स्थित है अ पीस ऑफ हेवन, एक स्वर्ग का टुकड़ा, that must have drifted, that must have drifted, जो कि लाया गया होगा, from the kingdom of God, भगवान के राज्य से इसको लाया गया होगा। तो इतना सुंदर है वो जगह जो मैंगलोर के तटीय कस्बे और मैसूर के बीच में है जो जगह है, उसको पीस ऑफ हेवन कहा है, स्वर्ग का टुकड़ा कहा है। और ऐसा कहा गया है कि दैट मस्ट हैव ड्रिफ्टेड, उसको लाया गया होगा भगवान के किंगडम, भगवान के राज्य में से। This land of rolling hills is inhabited by a proud race of martial man, beautiful women and wild creatures. This land, ये जो प्रदेश है, ऑफ रोलिंग हिल्स, गोल गोल जो पहाड़ियां हैं यहाँ पे, गोल गोल पहाड़ियों का ये प्रदेश या ये स्थान, इज इनहेबिटेड, यहाँ पे रहते हैं, इनहेबिटेड मीन्स निवास करते हैं, यहाँ पे निवास करते हैं। A proud race, race means प्रजाति और प्राउड मीन्स सम्माननीय, जिस पे गर्व किया जाए जिस प्रजाति पर, स्वाभिमानी जिसको हम कहते हैं। Proud race of martial man, martial जिनका युद्धों से लेना देना हो, यहां पे लिखा हुआ है मार्शल का having to do with war, जो लोग युद्धों में अपनी भूमिका अदा करते हैं उनको कहते हैं मार्शल मैन। तो इस जगह पर रहते हैं, गोल गोल पहाड़ियों के इस प्रदेश में निवास करते हैं एक स्वाभिमानी जाति ऑफ मार्शल मैन, युद्ध में भाग लेने वाले लोगों की, ब्यूटीफुल विमेन, सुंदर सुंदर महिलाएं, एंड वाइल्ड क्रीचर्स, और जंगली जानवर। तो ये लोग यहाँ पे रहते हैं इस प्रदेश में, जहाँ पे गोल गोल पहाड़ियाँ हैं, उन गोल पहाड़ियों में ये स्वाभिमानी युद्ध में भाग लेने वाले मनुष्य, सुंदर महिलाएं और वाइल्ड क्रीचर्स ये निवास करते हैं यहाँ पे। Coorg और कोडागू, दो नाम है इसके, Coorg कहें या फिर कोडागू कहें। The smallest district of Karnataka is home to evergreen rain forest, spices and coffee plantation. The smallest, the smallest, smallest means सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट ऑफ कर्नाटका, ये कर्नाटक राज्य का सबसे छोटा जिला है Coorg या कोडागू। इज होम, ये घर है किसका, टू एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट, सदाबहार वर्षा वाले वनों का घर है, बहुत सदाबहार वर्षा वाले वन है यहाँ पे। स्पाइसेस, मसाले बहुत हैं, एंड कॉफी प्लांटेशन, और चाय के बागान बहुत हैं यहाँ पे Coorg और कोडागू में। Evergreen forest, evergreen rain forest cover thirty percent of this district, इस शहर के 30% हिस्से पर सदाबहार वर्षा वाले वन हैं। तो सदाबहार वर्षा वाले वन 30% हिस्से पर इस शहर के हैं। कॉफी प्लांटेशन भी है यहाँ पे, चाय के बागान भी हैं, और 30% यहाँ पे वर्षा वाले वन हैं।
During the monsoons it pours enough to keep many visitors away. During the monsoons, बारिश के दिनों में, इट पोर्स इनफ, बहुत ज़्यादा बारिश होती है, to keep many visitors away, तो बहुत से जो विजिटर्स हैं घूमने वाले यहाँ आते ही नहीं है मानसून के दौरान। जब बारिश होती है तो बारिश में यहाँ पे जो घूमने वाले कीप अवे, दूर ही रहते हैं, आते ही नहीं, क्योंकि बहुत ज़्यादा बारिश होती है Coorg और कोडागू में। The season of joy commences from the September and continues till March. The season of joy, यहाँ खुशियों का जो मौसम है, खुशियों की जो ऋतु है, कमेंसेस शुरू होती है फ्रॉम द फ्रॉम सितंबर, सितंबर के महीने से यहाँ अच्छा मौसम शुरू हो जाता है, एंड कंटिन्यूज टिल मार्च, और ये जो अच्छा मौसम है मार्च के महीने तक चलता है। The weather is perfect with some showers thrown in for good measure. The weather is perfect, इस दौरान मौसम बड़ा अच्छा रहता है, विद सम शावर्स, कुछ बूंदाबांदी भी होती रहती है, thrown in for good measure, good measure means अच्छी मात्रा में फिर भी बूंदाबांदी होती रहती है सितंबर से और मार्च के बीच में, लेकिन अच्छा मौसम रहता है यहाँ घूमने के लिए। The air breathes of invigorating coffee, जो एयर वहाँ की हवा होती है Coorg जिले की, ब्रीथ्स उसमें खुशबू होती है, ऑफ इनविगोरेटिंग कॉफी, कॉफी जो कि इनविगोरेटिंग होती है, इनविगोरेटिंग मीन्स एनर्जी वाली, ऊर्जावर्धक, तो ऊर्जावर्धक जो कॉफी है उस ऊर्जावर्धक कॉफी की खुशबू होती है यहाँ की हवाओं में। Coffee estates and colonial bungalows stand tucked under the tree canopies in prime corners. Coffee estates, चाय के बागान, एंड कॉलोनियल बंगलोज, और कॉलोनियल बंगलोज मीन्स कोठी, घर, और कॉलोनियल क्या होता है, कोई एक देश जो दूसरे देश पर अपना कब्जा कर लेता है तो उसको कॉलोनियल बोलते हैं। जैसे भारत के ऊपर कब्जा हो गया था इंग्लैंड का, तो भारत क्या है, औपनिवेशिक देश की कैटेगरी में आता है, औपनिवेशिक देश। तो यहाँ पे ऐसे ही the air breathes of invigorating coffee estates and colonial bungalows, औपनिवेशिक कोठियाँ और चाय के बागान, स्टैंड टक्ड, वहां पे आपको मिलेंगे टक्ड छुपे हुए, अंडर ट्री कैनोपीज, पेड़ों के शामियाने के नीचे, कैनोपीज मीन्स शामियाना मीन्स पेड़ इतने ज़्यादा हैं कि उन पेड़ों के झुरमुट के नीचे, शामियाने के नीचे वहाँ आपको दिखाई देंगे चाय के बागान दिखाई देंगे। चाय के बागान के साथ ही कॉलोनियल बंगलोज, औपनिवेशिक कोठियाँ नजर आएंगी, टक्ड छुपी हुई, under tree canopies in prime corners, जो अच्छे अच्छे कोने हैं, श्रेष्ठ कोने हैं इस जिले के, उन अच्छे अच्छे कॉर्नर्स में आपको कॉलोनियल बंगलोज और कॉफ़ी एस्टेट नजर आएंगे Coorg में।
The fiercely independent people of Coorg are possibly of Greek और Arabic descendant. The fiercely independent, स्वतंत्र रहने वाले, और फियर्सली मीन्स बहुत अच्छे, खतरनाक रूप से, फियर्सली मीन्स जबरदस्त, जबरदस्त तरीके से इंडिपेंडेंट स्वतंत्र रहने वाले पीपल ऑफ Coorg, Coorg के जो लोग हैं स्वतंत्रता प्रेमी, आर पॉसिबल वो संभवतः ऑफ ग्रीक और अरेबिक डिसेंडेंट, अब अरेबिक डिसेंट्स कि वो या तो यूनानी वंशज हैं ग्रीक और अरेबिक, या फिर अरब के लोगों के वंशज हैं। तो ये कहा जाता है कि जो Coorg में जो लोग रहते हैं वो या तो यूनानी वंशज हैं, डिसेंट, डिसेंट मीन्स उत्तराधिकारी या वंशज, तो या तो वो ग्रीक यूनानी वंशज हैं और यूनानी नहीं है तो फिर वो ग्रीक वंशज हैं, ऐसा कहा जाता है। ऐसा क्यों कहा जाता है देखिए, as one stories goes, a part of Alexander's army moved south along the coast and settled here when return became impractical. As one story goes, जैसे कि एक कहानी बताती है अपने आप में, a part of Alexander's army, कि अलेक्जेंडर की सेना का एक हिस्सा मूव्ड साउथ, दक्षिण की ओर चला गया था, अलोंग द कोस्ट, तट के सहारे सहारे, एंड सेटल्ड हेयर, और यहीं पे आके बस गया था, when return became impractical, जब वापस लौटना उनके लिए इम्प्रैक्टिकल लगा, इम्प्रैक्टिकल मीन्स डिफिकल्ट, जब वापस लौटना उनके लिए कठिन लगा तो यहीं पर बस गया था। उनमें से वो एक टुकड़ी बस गई थी यहाँ सेना की, अलेक्जेंडर, अलेक्जेंडर जो कि यूनान ग्रीक के राजा थे, तो उनकी एक टुकड़ी, सेना की टुकड़ी यहीं पे बस गई थी Coorg में आकर के। These people married amongst the local and their culture is apparent in the martial traditions. These people married, इन लोगों ने शादी कर ली थी, amongst the locals, स्थानीय महिलाओं से, and their culture is apparent, और उनकी जो संस्कृति है वो दिखाई पड़ती है, इन द मार्शल ट्रेडिशंस, जो उनकी युद्धों वाले रिवाज हैं उन युद्धों के रिवाज में इनकी संस्कृति नजर आती है। मैरिज, इनकी जो शादियां हैं, शादियों में भी उनकी संस्कृति नजर आती है ग्रीक लोगों की। एंड रिलीजियस राइट्स, जो इनके धार्मिक कार्यक्रम हैं उन धार्मिक कार्यक्रमों में भी आ, आ, यूनानी लोगों की संस्कृति नजर आती है। विच आर डिस्टिंक्ट, जो कि इनकी संस्कृति बिल्कुल भिन्न है। शादियों की संस्कृति हो, चाहे युद्ध की परंपरा हो, चाहे धार्मिक कार्यक्रम हो, ये डिस्टिंक्ट है, अलग है from the Hindu main stream, कि जो हिंदू की मुख्य संस्कृति है उन हिंदुओं की मुख्य संस्कृति से अलग संस्कृति है इनकी, Coorg और कोडाबू में रहने वाले लोगों की, और ग्रीक लोगों के जैसी है। तो इसलिए पता लगता है कि शायद ये ग्रीक हैं।
यूनानी हैं, क्योंकि हिंदू संस्कृति से ये अलग हैं। The theory of Arab origin, Arab के लोगों का, अरब का जो सिद्धांत है, अरब के मूल, ओरिजिन मीन्स मूल, अरब मूल का सिद्धांत ड्रॉज सपोर्ट, उसको मदद मिलती है from the long black coat, की एक लंबा सा काला coat with an embroidered based belt worn by Kodavus, जिस पर एक बेल्ट लगी हुई होती है, एम्ब्रॉयडर्ड कढ़ाई की हुई, एम्ब्रॉयडर्ड मीन्स कढ़ाई, कढ़ाई की हुई बेल्ट, और वो भी कहाँ पे, वेस्ट बेल्ट, कमर पे पहने जाने वाली इनकी बेल्ट, बॉर्न, बॉर्न मीन्स पहने जाना, तो कमर पर इनकी पहने जाने वाली जो बेल्ट है, कढ़ाई की हुई बेल्ट, लंबी सी, लंबे से कोट पर कमर पे कढ़ाई की हुई belt worn by the Kodavus, जो कोडाबू के द्वारा पहनी जाती है, नॉन एज कुपिया, और इस पोशाक को क्या कहते हैं, kufiya. It resembles the kufiya worn by the Arabs and the Kurds. It resembles, ये प्रतीत होती है द कुफिया, कुफिया के जैसी, बॉर्न बाय द अरब्स, जो अरब के लोगों के द्वारा पहना जाता है, एंड कुर्द्स, या फिर और कुर्द के लोगों के द्वारा पहना जाता है। तो यहाँ पे आप इसका चित्र देख सकते हैं कुफिया का। कुफिया ये रहा, एक लंबा काला कोट, और ये कमर में बेल्ट लगा रखी है यहाँ पे, और ये बेल्ट एम्ब्रॉयडर्ड होती है, और ये अक्सर किन के द्वारा पहनी जाती है, अरब लोगों के द्वारा इस तरह का कपड़ा पहना जाता है। तो दो कहानियां इनकी चलती है कि या तो ये ग्रीक यूनानी है या फिर अरब के यूनानी है। ग्रीक के तो कैसे है कि अलेक्जेंडर की आर्मी आई थी और समुद्र तट के सारे सारे चलती चली गई, और जब उनको रिटर्न असंभव हुआ, वहां से लौट नहीं सके, तो फिर क्या हुआ, ये उसी जगह पर बस गए जहां पर ये रुके थे, और यहाँ पर उन्होंने महिलाओं से शादी कर ली, और इनकी संस्कृति बिल्कुल अलग है, युद्धों की परंपरा अलग है, इनकी शादियों की संस्कृति अलग है, और इसलिए पता लगता है कि ये यूनान के वंशज हैं। और दूसरा अरब के वंशज हैं, ये इस बात का पता लगता है कि ये कुफिया पहनते हैं। कुफिया एक लंबा सा कोट जिसके कमर पे एक बेल्ट बंधी हुई होती है जिस पर एम्ब्रॉयडरी होती है। Coorgi homes have a tradition of hospitality, जो Coorg के घर हैं इनकी परंपरा होती है हॉस्पिटैलिटी की, मेजबानी करने की, अतिथि सत्कार की परंपरा है इनकी। And they are more than willing to recount numerous tales of valour related to their sons and fathers. And they are more than willing, और हमेशा इनकी इच्छा होती है टू रिकाउंट, बताने की, न्यूमरस टेल्स, बहुत सारी कहानियों को ये बताते हैं, ऑफ बैलर, बैलर मीन्स बहादुरी, बहादुरी की कहानियों को ये बताते रहते हैं, related to their sons and fathers, जो उनके बेटे और पिताओं से संबंधित जो कहानियां हैं उन कहानियों को, बहादुरी की कहानियों को ये बताते रहते हैं Coorg के लोग। The Coorg regiment is one of the most decorated in the Indian Army and the first chief of the Indian Army, General Cariappa, was a Coorgi.
The Coorg रेजिमेंट, जो Coorg रेजिमेंट है, is one of the most decorated in Indian army. भारतीय सेना में सबसे ज़्यादा डेकोरेटेड, प्रभावशाली, सबसे ज़्यादा प्रभावशाली कोई रेजिमेंट है, नंबर वन की जो रेजिमेंट है भारतीय सेना में वो Coorg रेजिमेंट है। And the first chief of the Indian army, और भारतीय सेना के जो प्रथम अध्यक्ष, बीएसएफ के प्रथम अध्यक्ष थे वो जनरल करियप्पा थे। General Cariappa was a Coorgi, और ये भी कुर्गी थे। जो अब आ, हमारे सेना के अध्यक्ष कौन है? नरवने, नरवने हैं आज। इवन नाउ, आज भी Kodavus are only people in India permitted to carry firearms without a licence. आज भी कोडाबू वो लोग हैं भारत में, इन इंडिया परमिटेड, जिनको अनुमति मिली हुई है टू कैरी फायर आर्म्स, कि वो हथियारों को ले जा सकते हैं विदाउट अ लाइसेंस, बिना लाइसेंस के वो अपने पास हथियारों को रख सकते हैं और ले जा सकते हैं कहीं भी। The river Kaveri obtains its water from the hills and forest of Coorg. जो कावेरी नदी है ऑब्टेन्स, प्राप्त करती है इट्स वाटर, अपने पानी को, फ्रॉम द हिल्स, पहाड़ियों से, and forest of Coorg, Coorg के जंगलों और Coorg की पहाड़ियों से कावेरी नदी अपना पानी प्राप्त करती है। और कावेरी कर्नाटक की नदी है। Mahseer, a large fresh water fish abound in these waters. Mahseer, mahseer क्या चीज़ है? A large fresh water fish, ताज़ा पानी की ये मछली है। Abound in these waters, Kaveri के पानी में बहुत ज़्यादा मात्रा में ये महासीर मछली मिलती है। Kingfishers dive for their catch, kingfisher जो कि बुगले के जैसा होता है, वो डाइव, छलांग लगाते हैं फॉर दियर कैच, उन मछलियों को पकड़ने के लिए। While squirrels and langurs drop partially eaten fruit for the mischief of enjoying, और जबकि वहां पे जो स्क्विरल्स हैं, गिलहरियां हैं, एंड लंगूर्स, और जो लंगूर हैं Coorg में, ड्रॉप, वो डाल देते हैं, टपका देते हैं पार्शियली ईटन फ्रूट, आधे खाए हुए फल को, from the fruit for the mischief, शरारत के लिए, ऑफ इंजॉइंग, मजा लेने के लिए, शरारत के लिए उस आधे खाए हुए फल को टपका देते हैं। इंजॉइंग द स्प्लैश, जो छपाक के, छपाक का मजा लेने के लिए, स्प्लैश मीन्स छपाक, छपाक की जो आवाज होती है पानी में। देखिए क्या कह रहा है, वाइल स्क्विरल्स जो गिलहरियां हैं, एंड लंगूर्स, और जो लंगूर हैं वहां पे, ड्रॉप, गिरा देते हैं पार्शियली ईटन फ्रूट, आधे खाए हुए फल को, for the mischief of enjoying the splash, छपाक का मजा लेने के लिए शरारतपूर्ण तरीके से गिरा देते हैं। And the ripple effect in the clear water, और जो साफ पानी में जो रिपल इफेक्ट, लहरों का जो प्रभाव नजर आता है, किसी चीज को डालते हैं और लहरें नजर आती हैं, उन लहरों को और छपाक का आनंद लेने के लिए गिलहरी और लंगूर आधे खाए हुए फल को गिरा देते हैं पानी में। Elephants enjoy being bathed and scrubbed in the river by their mouths. हाथी आनंद लेते हैं बीइंग वेद्ड, नहाए जाने का, एंड स्क्रब्ड और रगड़े जाने का, in the river by their mouths, उनके महावतों के द्वारा नदी में, कावेरी नदी में नहाने का और रगड़े जाने का आनंद लेते रहते हैं। The most land, uh, laid back individuals become converts to the life of high energy adventures with river rafting, canoeing, rappelling, rock climbing and mountain. The most laid back individuals, जो व्यक्ति laid back आलसी होते हैं, जो आराम पसंद व्यक्ति होते हैं, बिकम कन्वर्ट्स, वो भी बदल जाते हैं, कन्वर्ट्स मीन्स चेंज हो जाते हैं, वो भी चेंज हो जाते हैं to the life of high energy adventures, वो भी उनका जीवन भी उच्च ऊर्जावान हो जाता है साहसिक कार्यों से, एडवेंचर्स में साहसिक कार्यों वाला हो जाता है। विद रिवर राफ्टिंग, यहाँ पे आकर के रिवर राफ्टिंग, जब वो नदी में राफ्टिंग एक पट्टा डाल करके और तैराकी करते हैं, आनंद लेते हैं, तो यहाँ पे एक आलसी व्यक्ति भी उसका जीवन भी कैसा भर जाता है, ऊर्जा और साहस से भर जाता है। कैनुइंग, जब सिंगल व्यक्ति यहाँ पे बोट करता है कैनू में बैठकर। रैपलिंग, जब चट्टान से नीचे उतरता है व्यक्ति, रैपलिंग में नीचे आना, चट्टान से नीचे आना रस्सी के सहारे। रॉक क्लाइंबिंग, चट्टान पर ऊपर चढ़ना। तो यहाँ पर आलसी व्यक्ति भी बदल जाता है और उसकी एनर्जी, उसकी लाइफ में एनर्जी आ जाती है और वो साहसिक कार्य करता है। कौन कौन से, नदी में राफ्टिंग का काम करता है, कैनुइंग सिंगल व्यक्ति नाव में बैठ करके चलाता है, रैपलिंग पहाड़ियों पर पर्वतों पर चढ़ता है, rock climbing, sorry rappelling means उतरना, नीचे उतरता है ऊपर से नीचे माउंटेन पर से, रॉक क्लाइंबिंग चट्टानों पर ऊपर चढ़ता है, and mountain and mountain biking और पहाड़ों पर पहाड़ों पर साइकिल चलाना या मोटरसाइकिल चलाने का साहसिक कार्य करता है। तो यहाँ कह रहा है लेखक कि जो व्यक्ति आलसी है, सुस्त है, वो यहाँ आकर के बड़ा ऊर्जावान हो जाता है और साहसिक कार्य करने लगता है। माउंटेन बाइक, ये सभी ऐसे काम हैं जो एक व्यक्ति के जीवन को बदल देते हैं और वो आलसीपन को हटा करके उसकी लाइफ में एनर्जी बढ़ जाती है। यहाँ पे numerous walking trails in this region are a favourite with trekkers. बहुत बहुत ज़्यादा जो पगडंडियाँ हैं, वॉकिंग ट्रेल्स, ट्रेल्स में पगडंडियाँ, इन दिस रीजन, इस क्षेत्र में असंख्य पगडंडियाँ हैं, are a favourite with trekkers, जो पैदल चलने वाले हैं ट्रैकर्स, उनके लिए बड़ा पसंदीदा स्थान है पैदल पैदल घूमना।
Birds, bees and butterflies are there to give you a company. यहाँ पे बर्ड्स मिलेंगी आपको, मधुमक्खियाँ मिलेंगी, तितलियाँ मिलेंगी, ये आपको यहाँ कंपनी देती हैं। मकाक्स, मकाक्स मंकी, छोटे छोटे small monkey, macaques, Malabar squirrels, Malabar की गिलहरियाँ, langurs and slender loris, slender loris दुबले पतले langur. Keep a watchful eye from the tree canopy, ये पेड़ों के झुरमुट से आपको देखते रहते हैं, आप पर नज़र डाले रहते हैं, तो ये भी वहाँ पे मिलेंगे। Macaques, Malabar squirrels, langurs and slender loris keep a watchful eye from the tree canopy. पेड़ों के झुरमुट से या पेड़ों के सामियाने से आपके ऊपर ये नज़र रख, बनाए रखते हैं। I do however prefer to step aside for wild wild elephants. I do however, फिर भी मैं चाहूँगा टू स्टेप असाइड, कि मैं एक कदम बगल में हट जाऊंगा फॉर वाइल्ड एलिफेंट्स, कि जब जंगली जानवर यहाँ आएंगे और मैं घूम रहा होऊंगा तो जंगली जानवरों के लिए मैं यहाँ से जाने का रास्ता दे दूंगा। The climb to the Brahmagiri hills brings you into a panoramic view of the entire misty landscape of Coorg. The climb of Brahmagiri hills, जब आप ब्रह्मगिरी पहाड़ी पर चढ़ते हैं, brings you into a panoramic view, तुमको लाता है एक बहुत सुंदर नज़ारा of the entire misty landscape of Coorg. Coorg का जो मिस्टी धुंध में, कोहरे में छाया हुआ जो लैंडस्केप है, भूदृश्य है, उस कोहरे में छाए हुए भूदृश्य का पैनोरमिक शानदार नज़ारा आपको दिखेगा जब आप ब्रह्मगिरी की पहाड़ी पर चढ़ते हैं। A walk across the rope bridge, आप रस्सी वाले पुल पर जब चलते हैं, leads to the 64 acre island of Nisargadham, तो ये रस्सियों वाला पुल आपको ले जाएगा to the 64 acre island, एक चौंसठ एकड़ का एक द्वीप है जिस द्वीप का नाम है निसर्ग धाम, तो वो निसर्ग धाम की ओर तुमको लेके जाएगा। रनिंग इनटू बुद्धिस्ट मॉन्क्स, जहां पे बुद्धिस्ट मॉन्क्स हैं, बौद्ध साधु हैं, from India's largest Tibetan settlement at near Bylakuppe is a bonus. तो वाइलक्यूपे के पास में आपको तिब्बतियन, तिब्बत के लोगों की सेटलमेंट, तिब्बत के लोगों के निवास स्थान मिलेंगे। और भारत में बहुत लंबे, बहुत बड़ी जो आ, समाज है, बहुत बड़ी संख्या तिब्बत के लोगों की यहाँ पे मिलेगी। और बुद्धिस्ट मॉन्क, बुद्धिस्ट साधु आपको मिलेंगे। आप जब भी निसर्ग धाम पहुंचेंगे और निसर्ग धाम से आगे चलकर बुद्धिस्ट साधु आपको नजर आएंगे। और बाइल क्यूब के नज़दीक, बाइल क्यूब के नज़दीक आपको तिब्बतियन बस्तियां मिलेंगी, सेटलमेंट, तिब्बतियन तिब्बतियन बस्ती मिलेंगी और बड़ी बड़ी बस्तियां यहाँ पे तिब्बतीय लोगों की हैं। ये आपको बोनस मिलेगा, यहाँ पे अतिरिक्त लाभ मिलेगा घूमने का।
The monks in red ochre and yellow robes are amongst the many surprises that wait to be discovered. The monks जो यहाँ साधु हैं, in red ochre and yellow robes, Lal ochre means गेरुआ, गेरुआ रंग और पीले रंग के जो रोब्स लबादा पहनते रखते हैं, कपड़े पहन के रखते हैं, are amongst the many surprise, ये बहुत से आश्चर्यों में से एक हैं, that wait to be discovered, जिनको यहाँ ज्ञात किए जाने का इंतजार करते रहते हैं बाय विजिटर्स, कि जो घूमने वाले आएंगे वो यहाँ आकर खोजेंगे और उनको ये आश्चर्य, बहुत सारे आश्चर्य यहाँ पे मिलेंगे। सर्चिंग, जो विजिटर्स तलाश में होते हैं, for the heart and soul of India right here in Coorg, जो Coorg में आकर के इंडिया के, भारत के हृदय, भारत की आत्मा की तलाश में रहते हैं, उन विजिटर्स को, यहाँ घूमने वालों को बहुत सारे सरप्राइजेज मिलेंगे। वाइल्ड क्यूपे, जहाँ पे तिब्बतियन बस्ती मिलेंगी, मॉन्क्स यहाँ पे हैं जो रेड ऑकर और येलो रोब्स में होते हैं, निसार्ग धाम जगह पर वो आ जाएंगे, यहाँ पे पैनोरमिक व्यू मिलेगा, साथ ही मकाक्स, लंगूर्स, लॉरीज, स्लेंडर लॉरीज, ये सारे कुछ यहाँ पे मिलेंगे। तो जो इंडिया के, जो Coorg में आकर इंडिया की आत्मा और हृदय को देखना चाहते हैं, उनके लिए ये स्थान बहुत अच्छा है, वो यहाँ आएँ और आकर के घूमें। ये हमारा लेसन हो गया Coorg. उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस करें, जिससे कि नई वीडियोस का नोटिफिकेशन मिले, और आप इस लिंक को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।